कि अब दुखे रिया है और कुकर में डाला है टू टेबल स्पून ओई ओई उइल को हलका से गरम हो गया है अब गैस की फ्लेम को लो करनेते हैं यहां पर मैंने प्यास दिया है यह देखिए बड़े साइस का प्यास है चार बड़े साइस की प्यास थे इनको मैं इस तरीकी से कल लंबा काटा है आप चाहें तो बारीक मीं काट सकते हैं मेरे को इस टाइप का लगता है तो मैंने इस टाइप से काके अभी डाल देते है अि अब इसको गुमा हरें जो है बिल्कुल लाई नहीं करना है ब्राउन भी नहीं करना है सिर्फ हमको हलका इसको पकाना है तो हलका पक्च्छा बंढ दूर करना है तो इसको हम करीबल एक मिनट के लिए इस तरीके से गुमाएंगे लोख करना हमें करना लाल नहीं करना है तो तो नहीं सकते हैं कि प्याज हमारा दो है वह हलका पख चुका है आखितके हैं डाल weapons के लूम्बी नम्वी कट्ची से कह लिया तो एक जो टी से लूम भाख की काट लिया अब हो फेशओक धाले तेगे इसको हलका गुमाल लेते हैं एक छोटी सी हरी मिर्च बारिक कटी भी उसके बाल मैं डाल रही हूं कुछ मेरे पास पुदीना के पत्ते हैं वो मैंने बारिक काटे हैं वो भी मैं इसके अंदर डाल वही हूं पिरसे से घुमाल रहे हैं इसके तर डाल रही हूं कुछ मसाले तो मैं इसके तर डाल रही हूं वन टी स्पून लाल मेच पाउडर वन टी स्पून नमक मैं इसके तर डाल रही हूं 10 लग्साव मसाले नहीं डालेंगे अब इसके गुमाएंगे इसको इसको इसी तरह से लो फ्रेम पर एंड़ तक जो अपने मसाला पागरा दालेंगे तो एक नट्स्क इस तरीश्पीशने से बुलना है बसिस्के बासिए पासिए पानी डाल चैनल से आपकोड से देल आलेगे आदा गलास पानी है यह मैं डाल डिया तैंट अब इसे लगाएंगे हम दो से तीन सिटी तो चलिए यह से डोज़ा लगा लेते हैं और यह लग चुकी है यह अब बुकोशं कोलते हैं और देखता है कि मारी सब्झी ए ड लग रही है तो आप देख सकते एं कि बल देखने मेही कि इसे छाइप करते हैं कि मैं मैं आप सर्विंग बॉल लेगे असमें डाल लेते हैं कि यह सब्जी गर्मियों में लू से बचाने के लिए बहुत अच्छी है जो कि बच्चों को बड़ों को सबको बहुत पसंद आने वाली है और फटाफट से बन जाती है प्याज भी इसके अंदर पुदीना भी डाला है और हमने इसके अंदर कैदी भी डाली है तीनों ही क्या ही बात अगर आपको मेरी लेडियो अच्छी लगी हो लाइक जरूर कीजेगा कमेंट्स में जरूर बताइएगा आपको रेसीबी कैसी लगी मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद